हेलो स्टूडेंट्स, हम उत्तराखंड एक समग्र अध्ययन को स्टडी कर रहे थे और अब स्टूडेंट इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तराखंड राज्य में नई पर्यटन नीति कब घोषित की गई? स्टूडेंट उत्तराखंड राज्य में नई पर्यटन नीति सितंबर 2018 में घोषित की गई। नेक्स्ट पॉइंट है, राष्ट्रीय स्तर के होटल मैनेजमेंट संस्थान की स्थापना कहाँ पर की गई है? इसका आंसर है देहरादून में। देहरादून में राष्ट्रीय स्तर के होटल मैनेजमेंट संस्थान की स्थापना की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है, पर्यटन में जन सहभागिता बढ़ाने के उद्देश्य से 1 जून 2002 से कौन सी योजना चलाई जा रही है? स्टूडेंट उत्तराखंड में पर्यटन में जन सहभागिता बढ़ाने के उद्देश्य से 1 जून 2002 से वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वगा पर्यटन स्वरोजगार योजना चलाई जा रही है। 1 जून 2002 से वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना उत्तराखंड में पर्यटन में जन सहभागिता बढ़ाने के उद्देश्य से चलाई जा रही है। नेक्स्ट पॉइंट है, पंडित दीनदयाल मातृ पितृ तीर्थाटन योजना, पूर्व नाम मेरे बुजुर्ग मेरी तीर्थ योजना चल रही है 25 सितंबर 2014 से। नेक्स्ट पॉइंट है, दूर दराज के गांवों, कस्बों, शहरों के घरों में पर्यटकों को ठहराने संबंधी होम स्टे योजना कब से चलाई जा रही है? स्टूडेंट 25 फरवरी 2016 से दूर दराज के गांवों, कस्बों, शहरों के घरों में पर्यटकों को ठहराने संबंधी होम स्टे योजना उत्तराखंड राज्य में 25 फरवरी 2016 से चलाई जा रही है। नेक्स्ट पॉइंट है, सर्वाधिक पर्यटकों को आकर्षित करने वाला राष्ट्रीय उद्यान 2018-19 में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है और उसके बाद राजाजी नेशनल पार्क है और फिर उसके बाद फूलों की घाटी नेशनल पार्क है। स्टूडेंट नेक्स्ट पॉइंट है, पीपीपी जिसे कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कहते हैं, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में जो ढूली गाड़, जो ठुली गाड़ है, ठुली गाड़ से पूर्णागिरी 903 मीटर और घाघरिया से हेमकुंड 2 किलोमीटर और कद्दूखाल से सुरकांडा देवी 502 मीटर व पुरुकुल से मंसूरी 5.5 किलोमीटर के बीच बनाया जा रहा है एक रोपवे को। स्टूडेंट इसमें दिया गया है कि जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड है उसमें ठुली गांव से पूर्णागिरी जिसमें कि 903 मीटर का और घाघरिया से हेमकुंड में 2 किलोमीटर का और कद्दूखाल से सुरकांडा देवी 502 मीटर का व पुरुकुल से मंसूरी 5.5 किलोमीटर का एक रोपवे बनाया जा रहा है। स्टूडेंट नेक्स्ट पॉइंट है, प्रत्येक वर्ष ऋषिकेश, हरिद्वार व जागेश्वर में आयोजित किया जाता है योग महोत्सव। स्टूडेंट प्रत्येक वर्ष ऋषिकेश, हरिद्वार व जागेश्वर में योग महोत्सव आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तराखंड राज्य में 2004-2005 में संचालित इको टूरिज्म योजना में विकासाधीन है चौदह टूर चौदह eco tourism place. Student next point है, जो उत्तराखंड के जो चौदह इको टूरिज्म प्लेस हैं जो कि अभी विकासाधीन है, जिनको कि अभी बनाया जाना है, जिनका विकास किया जाना है, उसमें है धरा व अंबर इको पार्क जो कि मसूरी देहरादून में है। ये सब चौदह इको टूरिज्म प्लेस हैं उत्तराखंड के। और इसमें पहला है धरा व अंबर इको पार्क जो कि मसूरी देहरादून में है। दूसरा है देहरादून जू व herbal garden Dehradun. GB Pant high altitude zoo Nainital, Himalaya botanical garden Nainital, Corbett Pratap Ramnagar Nainital, Barati Rao Ramnagar Nainital, Corbett museum Kaladhungi Nainital, Sanjay Van Haldwani Nainital, Simtola eco park Almora, Dhanaulti eco park Almora, Munsyari nature education and eco park Pithoragarh, Chaurasi Kutiya Rishikesh Pauri Garhwal, Lachhiwala nature park Dehradun व कौड़िया इको पार्क टिहरी है। ये सब क्या हैं, जो कौड़िया इको पार्क जो टिहरी गढ़वाल में है, ये सब चौदह उत्तराखंड के चौदह इको टूरिज्म प्लेस हैं और इनको राज्य में 2004-5 से संचालित इको टूरिज्म योजना में रखा गया है और ये क्या है, अभी विकासाधीन है। स्टूडेंट नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तराखंड प्रदेश में बटरफ्लाई पार्क का विकास कहाँ पर किया गया है? स्टूडेंट उत्तराखंड प्रदेश में बटरफ्लाई पार्क का विकास लच्छीवाला पार्क देहरादून में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, centre for eco tourism and sustainable livelihood है रामनगर नैनीताल के पास। Centre for eco eco tourism and sustainable livelihood livelihood का जो सेंटर है वो रामनगर नैनीताल के पास है। नेक्स्ट पॉइंट है, park of the great ark का विकास कहाँ पर किया जा रहा है? Park of the great park of the great ark का विकास उत्तराखंड में सर्वे ऑफ इंडिया परिसर देहरादून में किया जा रहा है। Park of the great ark का विकास उत्तराखंड में सर्वे ऑफ इंडिया परिसर देहरादून में किया जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है, वह योजना जिसमें प्रत्येक जिले के एक एक पर्यटन स्थल का थीम आधारित थीम आधारित विकास किया जा रहा है।
उसमें तेरह जिले में तेरह जिले तेरह स्थल योजना। स्टूडेंट वह योजना जिसमें प्रत्येक जिले के एक एक पर्यटन स्थल का थीम आधारित विकास किया जा रहा है, उस योजना का नाम है तेरह जिले तेरह स्थल योजना। नेक्स्ट पॉइंट है नौ ग्रह सर्किट के केंद्र के थीम पर कटारमल सूर्य मंदिर का विकास अल्मोड़ा में किया गया है। स्टूडेंट नौ ग्रह सर्किट के केंद्र के थीम पर कटारमल सूर्य मंदिर का विकास अल्मोड़ा में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है हिमालय दर्शन के थीम पर मुक्तेश्वर का विकास नैनीताल में किया गया है। हिमालय दर्शन के थीम पर मुक्तेश्वर का विकास नैनीताल में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है नौका विहार एवं पिकनिक स्पॉट थीम पर सतपुली व खैरासैंण झील का विकास पौड़ी गढ़वाल में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है पुरातत्व व महाभारत सर्किट थीम पर लाखा मंडल का विकास देहरादून में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है देवी के बावन शक्तिपीठ थीम पर बावन शक्तिपीठ का विकास हरिद्वार में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है पर्यटन व ट्रैकिंग थीम पर मोरी हर की दून व जखोल का विकास उत्तरकाशी में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है वाटर स्पोर्ट्स थीम पर टिहरी झील का विकास टिहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है नेचर व ग्रीन टूरिज्म थीम पर चिरबटिया का विकास रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है जल क्रीड़ा व हॉलीडे थीम पर द्रोण सागर व हरिपुरा बौर जलाशय का विकास जो क्या है जल क्रीड़ा व हॉलीडे थीम पर द्रोण सागर व हरिपुरा बैर जो हरिपुरा बौर जलाशय का विकास उधम सिंह नगर में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है पर्यटन क्षेत्र थीम पर पाटी देवीधुरा का विकास चंपावत डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है हिमालय दर्शन एवं टी टूरिज्म थीम पर गरुड़ वैली का विकास बागेश्वर में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है नेचर व ग्रीन टूरिज्म विश्व का सबसे बड़ा जो ट्यूलिप गार्डन है उसकी थीम पर मोस्ट मानव का विकास पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। नेचर व ग्रीन टूरिज्म जो कि विश्व का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है, इस थीम पर, इसकी थीम पर मोस्ट मानव का विकास पिथौरागढ़ में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है कोरपोर्ट डेस्टिनेशन थीम पर गैरसैंण भरानी सैण का विकास चमोली डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। कोरपोर्ट डेस्टिनेशन थीम पर गैरसैंण भरानी सैन का भरानी सैण का विकास चमोली डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है उत्तराखंड राज्य के च, के चार धाम चारों धाम ऊंचाई के बढ़ते क्रम में हैं। गंगोत्री, जो गंगोत्री है उसकी हाइट है तीन हज़ार सैंतालीस मीटर। जो बद्रीनाथ धाम है उसकी हाइट है तीन हज़ार एक सौ तैंतीस मीटर। जो यमुनोत्री है उसकी हाइट है तीन हज़ार एक सौ पिचासी मीटर। और जो केदारनाथ है उसकी हाइट सबसे ज़्यादा है तीन हज़ार पाँच सौ इक्यासी मीटर। स्टूडेंट उत्तराखंड राज्य के चारों धामों को उनकी ऊंचाई के बढ़ते क्रम में, जिसमें सबसे पहले है गंगोत्री जो कि तीन हज़ार सैंतालीस मीटर इसकी हाइट है। दूसरा धाम है बद्रीनाथ और बद्रीनाथ धाम की ऊंचाई है तीन हज़ार एक सौ तैंतीस मीटर। उसके बाद यमुनोत्री है, यमुनोत्री की जो हाइट है तीन हज़ार एक सौ पिचासी मीटर है। और उसके बाद जो सबसे जो ऊंचाई वाला धाम है वो है केदारनाथ धाम और केदारनाथ की ऊंचाई है तीन हज़ार पाँच सौ इक्यासी मीटर। सबसे ज़्यादा केदारनाथ की हाइट है तीन हज़ार पाँच सौ इक्यासी मीटर, फिर यमुनोत्री की है तीन हज़ार एक सौ पिचासी मीटर, फिर उससे कम बद्रीनाथ की है तीन हज़ार एक सौ तैंतीस मीटर और चारों धामों में सबसे कम हाइट है गंगोत्री की तीन हज़ार सैंतालीस मीटर। स्टूडेंट इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है राज्य के चारों धाम हरिद्वार से दूरी के बढ़ते क्रम में है। अगर हरिद्वार से उनकी दूरी को देखा जाए तो सबसे कम दूर दूरी के बढ़ते क्रम में हम देखेंगे चारों धामों को, तो हरिद्वार से जो सबसे कम डिस्टेंस पर है वो है यमुनोत्री। जो यमुनोत्री है वो उसकी जो डिस्टेंस है हरिद्वार से वो दो सौ सैंतीस किलोमीटर की डिस्टेंस पर यमुनोत्री धाम है। जो केदारनाथ है वो दो सौ इक्यावन किलोमीटर की डिस्टेंस पर हरिद्वार से दो सौ इक्यावन किलोमीटर की डिस्टेंस पर केदारनाथ है और हरिद्वार से दो सौ तिरासी किलोमीटर की डिस्टेंस पर गंगोत्री धाम है और हरिद्वार से तीन सौ बाईस किलोमीटर की डिस्टेंस पर बद्रीनाथ धाम है। स्टूडेंट इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आदि गुरु की तपस्थली नरसिंह मंदिर व वासुदेव मंदिर स्थित हैं जोशी मठ में। स्टूडेंट आदि गुरु शंकराचार्य की जो तपस्थली है, साथ ही जो नरसिंह मंदिर है और जो वासुदेव मंदिर है, ये सभी जोशी मठ में स्थित हैं। नेक्स्ट पॉइंट है जोशीमठ से औली हेतु एशिया के सबसे बड़े रोपवे को चालू किया गया अक्टूबर 1993 में। स्टूडेंट जोशीमठ से औली हेतु एशिया के सबसे बड़े रोपवे को चालू किया गया अक्टूबर 1993 में। नेक्स्ट पॉइंट है जोशीमठ से औली की सड़क मार्ग व रोपवे से दूरी है। स्टूडेंट जोशीमठ से औली की सड़क मार्ग से दूरी है पंद्रह किलोमीटर की और जोशीमठ से औली की जो रोपवे मार्ग से दूरी है वो है चार दशमलव एक पाँच किलोमीटर की। स्टूडेंट जोशीमठ से औली की सड़क मार्ग की दूरी है पंद्रह किलोमीटर और औली से औली से जोशीमठ से औली औली के बीच में जो रोपवे है, इसके बीच की दूरी है चार दशमलव एक पाँच किलोमीटर। नेक्स्ट पॉइंट है, औली में शीतकालीन खेलों हेतु खेलों हेतु ढाल युक्त मैदान का आकार है पाँच गुणा दो किलोमीटर। स्टूडेंट औली में शीतकालीन खेलों हेतु ढाल युक्त मैदान का आकार है पाँच गुणा दो किलोमीटर। नेक्स्ट पॉइंट है, औली में पर्यटकों व खिलाड़ियों को ठहरने हेतु बनाए गए हैं वातानुकूलित हनीमून हट बनाए गए हैं पर्यटकों व खिलाड़ियों के ठहरने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है, औली में प्रतिवर्ष स्कीइंग महोत्सव का आयोजन किया जाता है।